हेलो बच्चों, कैसे हो भाई सब लोग? Hope all of you are fine. ठीक है, आप अच्छी हेल्थ में हो और मचा रहे हो, खूब मेहनत कर रहे हो। तो भाई सबसे पहले तो बताओ how is the जोश? थोड़ा यार जोश वोश ऐसा ऊपर नीचे होता रहता है, पर अभी तो तेज होना ही चाहिए बिल्कुल, ठीक है, हाई होना चाहिए एकदम, ठीक है। यार आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। बच्चे अब क्लास ट्वेल्थ में जो आ रहे हैं, इलेवेंथ से ट्वेल्थ में, और जिनको यार ये NCERTs पढ़नी है ना, ये सिर्फ मैं फिजिक्स के लिए नहीं बता रहा हूँ, मतलब एक तरह से ये आप केमिस्ट्री में, बायोलॉजी में, मैथ्स में, मैथ्स में अलग तरह से लगेगा, पर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, जिनके पास बायोलॉजी है, सेम तरह से ये जो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें ना यार, ये बच्चे अवॉइड कर देते हैं जनरली, है ना। तो यार रोहन, आयुषी, पल्लव, हेलो, अथर्व, तो यार ये और क्या होता है ना, ये चीज़ें वो शुरू में तो अवॉइड कर देते हैं, कोई बताता नहीं है। फिर क्या होता है यार, बाद में चमकता है यार, मेरे को फिर NCERT पढ़ने की बैंड बजती है मेरी। यार अकेली फिजिक्स की जो किताब है यार, ये वॉल्यूम वन है, ऐसी दो वॉल्यूम है, उम्मीद है अपने आपने खरीद ली होगी अभी तक तो इस किताब को, ठीक है ना। यार ये थोड़ी मोटी हो गई है खा खा के, <laughs> इलेवेंथ में पतली थी, आपका दिमाग खा के ये मोटी किताब हो गई है अब, ठीक है ना। अब यार इस, इस अब इलेवेंथ में आपने पढ़ी नहीं पढ़ी वो ठीक है, लेकिन अब ट्वेल्थ में तो पढ़नी पड़ेगी ही सही, क्योंकि ट्वेल्थ में तो बोर्ड भी देना है आपको, और JEE NEET की तैयारी भी अगर आप कर रहे हैं तो NEET में जैसे NCERTs इंपॉर्टेंट होती है, है ना। तो बच्चे इसमें यार जो गलतियां करते हैं ना, मैं नहीं चाहता कि यार आप ट्वेल्थ की शुरुआत में वो गलतियां करो जिससे कि यार आप मेहनत भी कर रहे हो और आपको उसका रिटर्न नहीं मिले। तो तीन बहुत पिन पॉइंटेड चीज़ें मैं इस सेशन में बताऊंगा बच्चों, जिससे आपकी Boards की तैयारी भी हो जाएगी और JEE NEET के हिसाब से NCERT में आप लगभग पाँच गुना तेजी से आप NCERT पढ़ पाओगे। ये मैंने अपनी तैयारी के टाइम भी यूज़ किया था ये फंडा, और जितने भी टॉपर्स में देखता हूँ ना यार, मतलब वो इस तरीके को किसी ना किसी फॉर्मेट में यूज़ करते हैं कि तो यार टाइम कैसे बचेगा। आपके पास मेरे ऐसी छः किताबें तो क्लास ट्वेल्थ की होंगी, और अगर आप सोचो इलेवेंथ की मिला लो तो छः किताबें उसकी है, तो यार सिलेबस का वॉल्यूम ज़्यादा है, इसलिए बच्चों ये चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। और ऐसे ही NCERT को पढ़ना, आपको इस सेशन को सुनने के बाद लगेगा सर काश आप पहले और बता देते कि यार ट्वेल्थ की NCERT कैसे पढ़नी है। देखो कल मैंने इलेवेंथ की NCERT वालों का सेशन लिया था, उनके इलेवेंथ में बोर्ड नहीं है, लेकिन आपके ट्वेल्थ में बोर्ड भी है और आप कंपटीशन की तैयारी भी कर रहे हो, ठीक है ना। तो यार दोनों चीज़ें हैं, तो यार ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है बच्चों, ठीक है, राइट now.
तो यार जो बच्चे esaral के चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, ठीक है, तो यार मैं बता देता हूँ कि वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स का सेशन होने वाला है, ठीक है। और I am सारांश, ठीक है यार, मैं आईआईटी बॉम्बे सी एस से हूँ, ऑल इंडिया रैंक 41 आई थी iit jee में, बोर्ड में भी यार अच्छी परसेंट आई थी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में, तो अंग्रेजी में बहुत कम नंबर आए थे, ठीक है, ज़्यादा पढ़ाई करी नहीं थी क्योंकि अंग्रेजी के लिए, लेकिन फिर भी यार शायद 89% आ गई थी, 89% आ गई थी ट्वेल्थ में, और पीसीएम में शायद 98 थी पीसीएम में मिला के, ठीक है। तो यार वो, वो चीज़ें मैटर करती है सारी, कैसे पढ़ा, वो कैसे लाने में उस मदद करी, वो, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस सेशन में बताऊंगा, ठीक है। तो यार welcome, note करते जाना यार, तीन में से कोई भी चीज़ें छूटे नहीं, मैं आपको पूरी NCERT बिल्कुल है ना, अपन पेज बाय पेज जो है बिल्कुल NCERT चलेंगे यहाँ पर, ठीक है ना। तो यार पूरा एक एक पेज पे आपको कैसे प्रोसीड करना ना, मैं फिजिक्स का एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है यार। आज, आज वो चीज़ नहीं है सर, इलेवेंथ अच्छी नहीं हुई, वो सब नहीं हुआ, वो सेशन में पहले ले चुका हूँ, बाद में भी ले लूँगा उसका सेशन, पर आज हमारा फोकस पूरा NCERT पे रहेगा बच्चों। यार ये बहुत खतरनाक किताब है, अगर इसको ढंग से हैंडल नहीं किया गया तो आप सोच के देखो, डरा नहीं रहा हूँ सर, आप तो डरा रहे हो पहले से ही। सर 300 पेज की ये किताब है, 300 पेज की इसकी दूसरी बहन है, 600 पेज की तो यार फिजिक्स की, फिजिक्स की NCERTs है। अब आप सोच के देखो यार, अगर मैं 10 मिनट एक पेज को पढ़ने में लगा रहा हूँ तो मेरे 6000 मिनट, 6000 मिनट तो मेरे यार NCERTs पढ़ने में लग जाएंगे। That accounts for 6000 minute मतलब हो गया यार 100 घंटे। तो यार 100 घंटे आप अगर NCERT में लगा रहे हो ना, और इसकी अंग्रेजी भी पता है और हमको हमारी अंग्रेजी भी पता है कैसी है, ठीक है ना। तो क्या होता है यार, इसमें बहुत ट्रिक चाहिए इसको पढ़ने के लिए, इस किताब को। It's a very good book no doubt, but यार ये हैंडल करने के लिए ना चीज़ें चाहिए। चलिए तो स्टार्ट करेंगे अपन इसको, ठीक है। जो बच्चे यार esaral पे नए हैं उनको यार मैं एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहता हूँ, जो 11 से ट्वेल्थ मूविंग है, कि यार esaral के जो दो कोर्सेज है ना, आ, JEE और NEET के लिए, ठीक है ना, तो जो दो कोर्सेज है अपने esaral के लिए, जो बच्चे JEE NEET की तैयारी कर रहे हैं, JEE वाले बच्चों के लिए प्रहार कोर्स है 11 से ट्वेल्थ मूविंग वालों के लिए, और NEET वालों के लिए प्रहार कोर्स है। तो those who are looking out for preparing JEE and NEET, esaral के कोर्सेज अवेलेबल हैं। दो तरीके के टाइम टेबल होते हैं इसमें, जिसके बारे में मैं पहले बता भी चुका हूँ, थोड़ा सा बता भी दूंगा सेशन में जो लोग नए हैं उनके लिए, राइट, ठीक है। तो तीन पॉइंट्स NCERT के कवर करने का स्टार्टिंग करते हैं। चलो, तो सबसे पहली चीज़ तो यार हम पूरा, अगर हम सिर्फ Boards के लिए भी तैयारी कर रहे हैं ना, तो हम चाहेंगे यार ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कर लें, और हम JEE NEET की तैयारी भी कर लें, तो यार हम एक बार गो थ्रू करने के बाद में कम से कम यार अगली बार तो हम 5 गुना तेजी से कर पाएँ। कई लोग बोलते हैं सर पूरे NCERT पढ़ने की जरूरत है क्या? यार देखो अभी आपके पास में टाइम है, अब बोर्ड के लिए लालच रहता है यार मैं एक ना एक बार तो पढ़ लूँ, मैंने एक चैप्टर esaral से पढ़ लिया है, जिस भी जगह में पढ़ रहा हूँ वहाँ से पढ़ लिया, तो मन करता है NCERT देख तो लें। तो अगर आपको मन ऐसे कर भी जाए NCERT देखने का, ठीक है ना, तो यार उसको सिस्टमेटिक तरीके से देखना है, ठीक है। तो यार इसमें देखो हम पहले चैप्टर से स्टार्ट करते हैं, ये सारी चीज़ें सारे चैप्टर्स पे एप्लीकेबल होती हैं बच्चों, ठीक है ना। तो पहला chapter electric charge and field जो है पहले पार्ट का, ठीक है। तो यार चलो let's start now, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं इसको अपन, ठीक है, और इसको भी बड़ा कर लेते हैं नाउ। यार अब देखो, अब जैसे हमने यहाँ से शुरुआत करी, एक चीज़ समझना यार, NCERT जब हम पहली बार पढ़ते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी लगती है, लेकिन they may not be relevant for JEE, NEET या फिर Boards के पर्सपेक्टिव से भी। तो क्या होता है, अब आप ध्यान से सुनना, मैंने पहली बार NCERT पढ़ना स्टार्ट किया, ठीक है, चलो मैं बहुत मेहनती बच्चा हूँ, मैं काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ अभी, है ना, और मैंने NCERT एकदम दिल लगा के पढ़ना स्टार्ट कर लिया। All of us have the experience of seeing a spark or hearing a crackle when we take off our synthetic clothes or sweater, particularly in dry weather. This is almost inevitable with ladies garment like a polyester sari. Have you ever tried to find any explanation for this formula? है ना? Another common example of electric discharge is lightning that we see in the, ये पढ़ते जा रहे हैं हम, रीडिंग मारते आ रहे हैं, हमको यार ये इंट्रोडक्शन हो रहा है यहाँ पर, है ना। अब क्या हुआ साहब, हमने पढ़ लिया, पता पड़ गया यार इसमें कोई चीज़ काम की नहीं है, काम की चीज़ यहाँ पर मिली है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स डील्स विद दी जो चैप्टर है study of force, fields and potential arising from static charge, ये हमारे काम की चीज़ है, हमने इसको अंडरलाइन कर ली, वेरी गुड, ठीक है, अंडरलाइन कर ली साहब, बहुत बढ़िया, है ना। अब हम आगे बढ़े, ध्यान से सुनना अभी, देखो फिर क्या होता है इसमें, फिर पढ़ा हिस्टोरिकली डिस्कवरी, ठीक है, 600 बीसी में हुआ, फिर अंबर नाम की चीज़ से ग्रीक वर्ड इलेक्ट्रॉन है, मतलब ग्रीक वर्ड अंबर है, है ना, known on rubbing which could attract light object like straw, pith balls, bits and फलाना ढिमाका, पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर तो यार डेफिनेशन हमको जो अगली बार मिलेगी वो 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 यहाँ पर मिलेगी पोलैरिटी की, है ना। तो यार हमने इसको अंडरलाइन कर ली। अब क्या होता है यार इसमें ना, अब ये होता है, अब हम जब इस तरह से आगे बढ़ते जाते हैं, अब आप जब दूसरी बार NCERT पढ़ोगे ना, पता है, तो आपका यार यहाँ पर क्या होएगा, अब आप वापस से शुरू से पढ़ना स्टार्ट करोगे, ध्यान से सुनना, क्योंकि आपको कॉन्फिडेंस अभी नहीं है, यार मैंने डेफिनेशन तो अंडरलाइन कर ली, कई तो डेफिनेशन भी अंडरलाइन नहीं करते, लेकिन यार मैं इसको पढ़ूँ नहीं पढ़ूँ, तो जो बच्चा वापस से भी पढ़ेगा ना वो क्या करेगा यार, all of us experience of seeing a spark फलाना डिमाका, यार ये तो बेकार है। आप ये सोचो जब आप इलेक्ट्रोस्टैटिक एक बार पूरा पढ़ चुके हो और आप रिवीजन के लिए वापस से आए हो, तब आपकी NCERT आपको कुछ ऐसी दिख रही होगी, ठीक है ना। अब क्या होएगा साहब, ये जो चीज़ है ना यार, अब ये सेकेंड टाइम तो गोबर हो गई अब ये चीज़, यार कचरा हो गई ये चीज़ तो। अब अब मैं क्या कर रहा हूँ, वापस से कचरा छांट रहा हूँ यहाँ पर, ध्यान से सुनना। अभी कंपटीशन लेवल की बात तो बताऊंगा। देखो जो ये फॉलो नहीं करता ना, वो उसको चार गुना पांच गुना ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है सेम किताब के साथ में। वो स्मार्ट वर्क नहीं कर रहा है, वो बस गधे की तरह से ढोए जा रहा है, ढोए जा रहा है, ढोए जा रहा है, क्योंकि उसको किसी ने सिखाया ही नहीं ये चीज़। तो ध्यान से सुनो यार, अभी क्या हुआ, यहाँ से मैं पढ़ रहा हूँ, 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 will discuss in next chapter, ठीक है। फिर यहाँ पर आया, अब यार मैंने कचरा छांटा, अब मेरी दो सबसे बड़ी चीज़ों का नुकसान हो गया। पता है दो सबसे बड़ी चीज़ कौन सी है? पहली चीज़ है मेरा टाइम, मैंने यार फोकट में इसको पढ़ने के लिए टाइम लगा दिया। दूसरी मेरी चीज़ है जो किसी को ध्यान नहीं जाता, वो है मेरी ब्रेन पावर। मैंने यार इसको पढ़ने में जो, मैंने जो अपना दिमाग खर्च कर दिया ना इसको पढ़ने में, यार ब्रेन एनर्जी भी तो लिमिटेड ही है यार, वो खर्च हो गई। अब मेरा ब्रेन ऑलरेडी यहां तक आते आते थक चुका है। तो इसका तोड़ क्या है, आप कचरे को कचरा मार्क कर दो। आप पहली बार ही जब पढ़ो तो उस यहां पर मार्क कर दो, यार ये इजी है, या इसके आगे क्रॉस लगा दो कि यार मेरे को ये पढ़ना ही नहीं आज के बाद जीवन में कभी भी, समझ रहे हो, मेरे को यार पढ़ना ही नहीं आज के बाद ये जीवन में कभी भी, मैं सीधे यहाँ जंप मारूंगा। अब आप सोच के देखो, पहले पन्ने पर ही आपने NCERT की मतलब जो दस लाइन्स है उसमें से लगभग दस तक या मतलब बारह तेरह लाइन्स हो गई, आठ लाइन्स ऑलरेडी हटा दिया आपने, सेवेंटी परसेंट आपने वैसे भी साफ कर दिया मामला। तो आप थर्टी परसेंट ही अब आपको पढ़ना रह गया फर्स्ट पेज पे। सोच के देखो आपकी स्पीड कितनी तेज हो जाएगी, ठीक है। पहली चीज तो ये। तो फर्स्ट थिंग क्या है, पहला जो सबक है कचरा, गजरा नहीं, गजरा तो अलग होता है यार, कचरा, हाँ कचरा मार्क करते हुए चलो। कचरा मतलब मैं नहीं कह रहा कि यार एकदम कुछ काम की नहीं है, मतलब कचरा वैसे सेंस में नहीं, कचरा इन द सेंस यार रिवीजन के टाइम पे मेरे को इस चीज़ की जरूरत नहीं है यार, है ना। तो कचरा मार्क करते चलो, ये पहला मंत्र है, ठीक है ना। मतलब उसमें स्पेसिफिकली लिख दो यार ये क्रॉस है, मैं इसको पढ़ूंगा ही नहीं कभी भी, ठीक है। ये हो गया। दूसरी चीज देखो अब यार, electrostatic deals with study of force fields and potential arising from static charge. ध्यान से सुनना देखो सब यार, अगर मैं NEET का बच्चा हूं, मैं JEE का बच्चा हूं, तो यार ये दोनों में ये डेफिनेशन नहीं आती है, और आ भी गई तो हमको पता है यार ये चीज। तो यार मैं JEE और NEET के लिए जब भी NCERT उठाऊंगा, मैं नहीं चाहता कि मैं ये चीज पढ़ूं। ध्यान से सुनना देखो, ये कोई नहीं बताता, किसी को चमकता ही नहीं इतना, ये सब भी करना होता है, ऐसे ही रैंक नहीं आ जाती भैया, ये सब चीजें करनी होती है। देखो मैं आपकी मेहनत अगर नहीं बचाऊंगा यार, मेरा एम क्या है, आपकी मेहनत का हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट दिलवाना, इसलिए मैं सारी चीज डिस्कस कर रहा हूं आज, ठीक है ना। तो देखो यार, अब आप यहां पर एक चीज, दूसरी चीज क्या लिखो आप यहां पर, जो दूसरा मंत्र है यहां पर, आप यहां पर लिखो बी यार ये सिर्फ Boards के लिए मेरे को पढ़ना है, JEE और NEET के लिए पढ़ना होता तो मैं जे कॉमा जे या एन लिखता, लेकिन ये उसके लिए नहीं है तो मैं यहाँ पर नहीं लिखूंगा। मेरे Boards के लिए काम की चीज़ इसलिए मैंने बी लिख दिया यहाँ पर। आगे बढ़ो, अब आगे बढ़े हम। यार ये सब यहाँ पर हिस्टोरिक चल रहा है मामला पूरा, कुछ काम का नहीं है। अंबर वंबर कभी पूछते नहीं है वैसे तो, ठीक है। अब ये यहाँ पर पूरा मामला चल रहा है, है ना, ये मैंने सब पढ़ लिया। अब यार ये ठीक है, अब ये फिर से क्रॉस, ये बता रहा है कि ऐसा होता है, आगे भी बताएगा वो चीज़, तो यार इसको मैंने क्रॉस मार कर लिया, ठीक है ना। अब क्या हुआ यार, अब ये यहाँ से ठीक लाइन मिली। ये कई बार पूछ लिया जाता है कि यार कौन सा है किसको रिपेल करता है, तो यार इसको चाहो तो अंडरलाइन कर लो या पूरे पैराग्राफ को मार कर लो, बोर्ड के हिसाब से मैं इसको पढ़ूंगा, बी मार कर लो यहाँ पर, ठीक है ना, कि यार सिल्क और ये जो है दे रिपेल ईच अदर, ये रिपेल करते हैं, है ना। फिर, अ, वूल और सिल्क क्लोथ जो है रॉड को टच करें तो वो भी रिपेल करते हैं। However glass rod and wool attract each other, two plastic rod with cats fur repel each other. आपको लग रहा है यार कि यार ये मैंने बोर्ड के हिसाब से मार कर लिया, लेकिन यार NEET में भी मेरे को लग रहा है मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे थे, इसमें से कुछ आ गया मान लो क्वेश्चन, तो यहाँ पर आप लिख लो बी कॉमा एन, आप NEET के बच्चे हो तो। JEE में जनरली ऐसे क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने जे नहीं लिखा यहाँ पर। JEE वाले बच्चों को सिर्फ बी लिखने की जरूरत है यहाँ, आप समझ गए। अब अगली बार का फायदा देखना आप, आप पहले पेज पे तो सीधे अगर आप JEE के लिए रिवाइज कर रहे हो, NEET के लिए रिवाइज कर रहे हो, तो आप पहले पेज पे देखोगे यार कहीं नहीं लग रहा, इसको तो क्रॉस करा था अपन ने, कहीं नहीं लिख रहा तो मैं आगे बढ़ गया। एक पेज मैंने NCERT का मैंने इतनी विद इन सेकेंड्स पलट लिया। अब मैं सीधे यहाँ पर आया, मैंने एन पढ़ा, मैंने NEET के लिए वो चीज़ पढ़ ली, काम खत्म हो गया। तो दूसरी जो चीज़ है, दूसरी जो चीज़ हमने इसमें सीखी है कि आप सेपरेट मार्किंग रखो। जो सेकंड चीज़ हमने सीखी है, separate marking for boards and competition, for boards, ठीक है, एंड कॉम्पिटिशन, क्योंकि क्या होएगा अभी जब कई डेरिवेशंस आएंगे तो सिर्फ बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है, वो कंपटीशन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ये दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते जा रहे हैं, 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 ठीक है, मार करते जा रहे हैं। अब ये जैसे यार हमने ये पोलैरिटी मार कर ली, आपको लग रहा है बीच में जैसे इलेक्ट्रिक चार्ज का, it's called electric charge. अच्छा एक चीज़ और होती है, कई चीज़ें इतनी सिंपल होती है ना, अगर हम उसको रिवाइज भी नहीं करेंगे ना तो भी काम हो जाएगा मेरा यार, समझ गए। जैसे मैं उसको रिवाइज नहीं भी करूंगा ना बोर्ड के लिए भी तो भी मेरे को पता रहेंगी। जैसे यार like charges repel, unlike charge attract each other. यार अब आप इलेक्ट्रोस्टैटिक में पूरा चैप्टर जब पढ़ लोगे ना तो आपको ये मतलब ए बी सी डी की तरह से हो जाएगा। अब आप एग्जाम में यार ए बी सी डी भी रिवाइज करके जाते हो क्या, एक बार बताओ अभी भी यार मैं भूल गया यार ए के बाद क्या आता है, या मैं लिखना ही भूल गया वर्ड्स कैसे लिखते हैं, वो तो नहीं करते हैं। तो यार ये आप ये चीज़ पूरी आप यहाँ से हटा सकते हो और इनफैक्ट आप यहाँ पे लिख सकते हो यार this was like easy, easy लिख दो यहाँ पर ये कि यार ये ठीक है, होगी काम की, पर इतनी ईजी कि मेरे को रिवाइज करने की जरूरत ही नहीं है इनको, आगे बढ़ो, ठीक है। तो ऐसे आपको ना काफ़ी थ्योरी मिलेगी यार। अच्छा ये ब्लू बॉक्स तो इंटरेस्ट के लिए है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं होता ये, लेकिन आप पढ़ना ज़रूर, इंटरेस्ट आता है ऐसा साइंस में जनरली। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ आपको, ये पूरी थ्योरी चल रही है जैसे ना, अब ये, अब क्या होता है यार, अब ये ना आपको एक बहुत बड़ा सारा एक्सपेरिमेंट आ गया, ये दो पेज खा गया एक्सपेरिमेंट। आप चाहो तो इस एक्सपेरिमेंट के समरी भी साइड में लिख सकते हो कि यार ये गोल्ड फॉइल का जो एक्सपेरिमेंट है ना, इसमें क्या होता है यार, ऊपर से चार्ज आता है, नीचे से यहाँ पर ऐसे खुल जाता है वो। और आपने अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पहले से पढ़ लिए तो मैं जनरली NCERT पढ़ने के पहले से एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ, प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी पढ़ लो, जिससे आपको ये पता रहे कि यार किस पे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं। अगर सेटअप के ऊपर क्वेश्चन आ रहा है, अब जैसे JEE और NEET में जनरली इसके सेटअप वगैरह पे क्वेश्चन नहीं आता, तो यार आप JEE और NEET के हिसाब से यार ये चीज़ तो बिल्कुल ही वैसे की वैसे होगी, बेकार होगी। बोर्ड के हिसाब से आपको लग रहा है कि यार सेटअप के क्वेश्चन आए तो बी लिख दो। अब आप सोच के देखो कि आपका कितना मसाला कट गया ऑलरेडी, समझ गए। अब जैसे सबसे बड़ी एग्जांपल बताता हूँ, ये तो चलो ठीक है। अब जैसे ना ये कंडक्टर इंसुलेटर, इसमें भी वैसे ही मसाला मिलेगा। अब जैसे चार्जिंग में इंडक्शन हुआ साहब, चार्जिंग में इंडक्शन फोटो से देखकर मुझे समझ में आ रहा है कि क्या हुआ। पहले दोनों को पास लाए, फिर एक पॉजिटिव लाए तो नेगेटिव और पॉजिटिव इधर आ गया, फिर नेगेटिव दूर दूर कर दिया इनको तो पॉजिटिव और नेगेटिव इधर आ गया, फिर इसको दूर कर दिया, फिर इसको हटा लिया, फिर ये सेपरेट हो गए पांच, उसमें मुझे समझ में आ गई चीज़। तो आप इसमें क्या करो, आप इसमें ना ये मार कर लो यार कि थ्योरी की जरूरत नहीं है मुझे, मैं इतनी अंग्रेजी तो बना सकता हूँ, पहली बार पढ़ लो, लेकिन आप यहाँ पर लिख दो, यहाँ पर आप अपना पहली बार पढ़ने के बाद लिख दो नॉट नीडेड। यार ये है ना नॉट नीडेड आ गई, not needed see only diagram. अब आप देखना, आपने अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ पे लॉक कर ली ना, तो आपने अपना अगली बार के लिए टाइम बचा लिया। ये होती है एफिशिएंट स्टडी, ऐसे करते हैं, समझ गए। चलो अब आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। तो यार अब जैसे क्वेश्चन आ गया, अब यार एक क्वेश्चन है ना एकदम हलवा क्वेश्चन है, जैसा वो था ना बिल्कुल वैसा का वैसा क्वेश्चन है यार, ठीक है, इसमें ग्राउंड कर दी एक चीज़ को, तो आप इसमें यार यहाँ पर क्रॉस कर सकते हो। यार सिंपल सा एग्जाम्पल है, मेरे को याद रहेगा हमेशा यार, मैं नहीं पढ़ूंगा या मैं बोर्ड के हिसाब से पढ़ लूंगा, JEE और NEET के हिसाब से बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है ये, क्योंकि इतना हलवा है कि आपको पता पड़ जाएगा, और वहाँ तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं वैसे भी, ठीक है। तो आपने क्रॉस कर दिया, बोर्ड के हिसाब से भी लिख दिया, क्वेश्चन में भी मार्किंग साथ के साथ में करते रहना। अब जैसे आप ये चीज़ देखो, अब यार मैं फटाफट से 1.5 सेक्शन पे पहुंच गया, फील समझना, देखो ये बातें आपको जानना जरूरी है, कोई नहीं बताता इतनी डेप्थ में जाकर कि ये कैसे पढ़ना होता है। अब जैसे यार basic property of electric charge है, ठीक है यार, है ना, अब देखो एडिटिविटी ऑफ चार्जेस, अब यार पता है कि एक बार पढ़ लिया चार्ज इस तरह से ऐड होते हैं, जिंदगी भर यूज कर लिया इसको यार। अब आप पूरा यहाँ से यहाँ तक जो है ना काट दो इसको, ठीक है ना, आपको बोर्ड लिखने की भी जरूरत नहीं है यहाँ पर। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आपने इसको अंडरलाइन कर लिया ना, और ये भी बोर्ड के हिसाब से यार एडिटिविटी ऑफ चार्जेस मेरे को पता है यार ये होता है उसमें कि यार वन और टू और माइनस थ्री और फोर और माइनस फाइव मिला के माइनस वन होता है, तो मैंने यहाँ मार्क कर लिया। फिर मैंने इसे चार्जेस कंजर्व्ड, पहली बार में मुझे समझ में नहीं आया, हो सकता है तो लिख लो कि यार मेरे को ये समझ में नहीं आता चार्जेस कंजर्व्ड का मतलब क्या होता है, मैं इसको बोर्ड में के लिए वापस से पढ़ लूंगा एक बार। पर JEE और NEET के लिए इस पूरे पैराग्राफ को आपको पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ये पता है यार चार्ज कंजर्व्ड एक बार समझ लिया फिर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, यार ये Q equal to N E, ये चीज मैं पढ़ के जाऊंगा, ठीक है, बोर्ड में, NEET में और JEE का बच्चा हूं तो बी कॉमा जे लिख दूंगा मैं इसमें, ठीक है। तो आप सोच के देखो पूरे पेज पे अगर आप JEE या NEET के लिए NCERT उठा रहे हो वापस से, तो सोचो आप सीधे कूदते हुए आप यहां पर आ जाओगे Q equal to N E quantization of charge है। तो आप पचास लाइंस में से सीधे एक पर आ गए। आप सोच के देखो तो किसी बच्चे को अगर पांच मिनट लग रहे हैं ये पूरा पढ़ने में, तो आप तो लगभग दस सेकंड में पूरा काम खत्म करके निकल लोगे, दस सेकंड से भी कम में। समझ गए इसका यूटिलिटी समझे? देखो ऐसे होती है स्मार्ट स्टडी। अब इसमें और आपकी इंटेलिजेंस और हार्डवेयर तो पिक्चर में नहीं आया ना, देखो समझ गए। ये बच्चों को क्या होता है बाद में भी समझ में नहीं आता है, तो यार वो NCERT में उनकी कोई मार्किंग ही नहीं होती है। यार ये मेरे एक स्टूडेंट की किताब है, उसकी मैं मार्किंग दिखाऊँ ना आपको, अगर दूर से दिख जाए तो उसने इतने लेवल की इसमें मार्किंग्स कर रखी हैं कि बस मतलब उसने भर रखा है मार्किंग के साथ में ना, कैसे करना है क्या करना है ये, ठीक है ना। मतलब ये सिखाता देखो ई लिख रखा है इधर की यार ये इजी है ये वो है, तो फोड़ दिया था इसने बच्चे ने, और ठीक है ना। और फिर मेरे को आपको क्या बात बतानी थी, तीसरी बात, हाँ तीसरी तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है जो मेरे को आपके साथ में बतानी है, ठीक है। हाँ तो यार ये तो मैं दो बातें समझ में आ गई ना, दो बातें क्या थी अपनी, एक तो कचरा छांटते जाओ, दूसरा एग्जाम स्पेसिफिक मार्किंग भी लिखते जाओ, ठीक है। तीसरी बात बताने से पहले मैं पहले यार कोर्सेज के बारे में बताऊंगा, ठीक है ना। काफ़ी सारे बच्चे इधर उधर भटक रहे हैं, हमने अभी ये इलेवन से ट्वेल्थ की कोर्सेज की इन्फॉर्मेशन अभी दी भी नहीं है, उसके बाद में मैं तीसरी बात बताता हूँ। तो बच्चों जो आपके कोर्सेज हैं ना, मैं फिर बता रहा हूँ, जो बच्चे डिले कर रहे हैं इलेवेंथ से ट्वेल्थ में आ गए हैं और जिनका मन है यार कि मेरी अभी इलेवेंथ अच्छी नहीं हुई, मैं ट्वेल्थ स्टार्ट करूँ नहीं करूँ, JEE स्टार्ट करूँ नहीं करूँ, मेरी इलेवेंथ बर्बाद हो गई, मेरे को इलेवेंथ वापस से रिवाइज़ करनी है, तो भाई we have courses जिसमें आपको इलेवेंथ वापस से रिवाइज़ करा के आपको ट्वेल्थ स्टार्ट कराएंगे। और अगर आपकी इलेवेंथ ठीक है और ट्वेल्थ आपको अभी स्टार्ट करनी है तो इलेवेंथ का रिवीजन भी साथ में चलाएंगे। मैं सीधे यार टाइम टेबल बताता हूँ, देखो आपको तो यार ये जो कोर्सेज हैं esaral के कोर्सेज के बारे में जनरली बच्चों को पता है। मैं आज क्या क्या मिलता है वो सारी बातें तो यार बच्चों को पता ही है यार कि यार JEE का मैं एक डेमो कोर्स खोल लिया मैंने, तो यार सारे वीडियो लेक्चर्स आपको मिलते हैं हाईली विजुअलाइजेशन के साथ में, फिर आपको रिवीजन वीडियो माइंड मैप्स मिलते हैं, फिर आपको सारी शीट्स मिलती है जिसमें आपको हर चैप्टर के बाद हर टॉपिक के पता होता है क्या करना है। ये आपको ऑलरेडी सारी चीज़ें पता है बच्चों की, esaral में इतना सब कुछ ऑलरेडी मिलता है। इंडिया के टॉप आईआईटीएन और डॉक्टर फैकल्टीज esaral में हैं। सबसे जो इंपॉर्टेंट बात मुझे लगती है वो है आपका पर्सनलाइज टाइम टेबल। जैसे ये सुरभि एक स्टूडेंट है जो NEET प्रहार 2.0 में जुड़ी थी 26 अप्रैल को, तो उनका 26 अप्रैल से टाइम टेबल बनाया था। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आप जिस दिन से जुड़े हो ना आपका टाइम टेबल उस दिन से स्टार्ट होना चाहिए। इन्होंने कैटेगरी 2 का टाइम टेबल मांगा था कि सर मेरी इलेवेंथ बहुत कमज़ोर है, तो पहले मेरे को आप थोड़ा इलेवेंथ रिवाइज करा दो, फिर मेरे को ट्वेल्थ और इलेवेंथ कंबाइंड स्टार्ट करा देना। देखो अगर आपकी इलेवेंथ बिल्कुल ही बर्बाद है ना, तो यार आप एकदम बेसिक थोड़ा सा टाइम आप थोड़ा सा टाइम इलेवेंथ में दे दो अगर बिल्कुल गई बीती है तो, नहीं तो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ पैरेलल में स्टार्ट कर दो। तो अगर आपकी बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, देखो आप जीरो नहीं होते हो कभी भी, या अभी मैंने थोड़े दिन पहले संवाद सेशन लिया था ईसरलाइट्स का, है ना, आप जीरो नहीं होते हो, आपको कुछ तो आता ही है, वो बात मैं वापस रिपीट नहीं करूंगा यहाँ पर, वो संवाद सेशन ऑलरेडी बता चुका हूँ। लेकिन यार अगर आपकी इलेवेंथ कमजोर है ना, तो आप बोलना मुझे कैटेगरी 2 का टाइम टेबल चाहिए, उसमें हम देखो आपकी थोड़े दिन तक मई एंड तक आपको इलेवेंथ रिवाइज कराएंगे और फिर 1 जून से ट्वेल्थ और इलेवेंथ देखो साथ में फिर वापस से ट्वेल्थ स्टार्ट कर देंगे और इलेवेंथ का रिवीजन वापस से स्टार्ट कर देंगे। उससे क्या होएगा यार, आप बेसिक जो चीज़ है ना, जैसे एक स्टूडेंट का डाउट आता है सर मेरा वर्क पावर एनर्जी क्लियर नहीं है, मेरे को इलेक्ट्रोस्टैट में लगाना ही नहीं आ रहा वर्क पावर एनर्जी, तो यार आप वर्क पावर एनर्जी रिवाइज करो तभी आप इलेक्ट्रोस्टैट को अच्छा कर पाओगे, नहीं तो आप कर ही नहीं पाओगे यार उसको। आपके वेक्टर्स के कॉन्सेप्ट उड़े हुए हैं तो आप यार डॉट प्रोडक्ट कैसे लगाओगे जो इतना काम आने वाला है गॉस लॉ में यहाँ पर। तो इलेवेंथ आपको स्ट्रॉन्ग करना जरूरी है, ठीक है। तो अगर आपकी इलेवेंथ कमजोर है बिल्कुल, तो आप, अ, कैटेगरी 2 का टाइम टेबल मांगो। लेकिन आपको अगर लग रहा है मेरी इलेवेंथ इतनी भी कमजोर नहीं है, तो आप कैटेगरी 1 का टाइम टेबल मांगना, उसमें से हम ट्वेल्थ स्टार्ट करा देंगे और इलेवेंथ साथ में रिवाइज होती रहेगी आपकी। आपको एक पर्सनलाइज मेंटर भी मिलेगा, उसकी टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं, आप कभी भी कॉल कर सकते हो उनको, वो आपको कॉल करते हैं, आपके क्या प्रोग्रेस चल रही है पूरा सब कुछ मॉनिटर करते हैं। फिर आपके प्रोग्रेस मेंटर्स होते हैं, उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया की 4 लेयर डाउट सॉल्विंग esaral के पास है। सारे वीडियोस के आप देखोगे, अगर मैं जैसे NEET में जाता हूँ, ये JEE है ठीक है, है ना, तो अगर मैं शीट में जाता हूँ, देखो अगर मैं फिजिक्स की शीट में जाता हूँ, NEET में भी बिल्कुल ऐसा है, उनमें NEET की शीट्स हैं, ये JEE की शीट्स हैं। तो देखो अगर मुझे यहाँ पर मैं रोटेशन की शीट देखूँ भाई साहब, या वर्क पावर एनर्जी की शीट देखूँ, मेरे को शीट रिवाइज करनी है, तो यार मैं 2.0 की शीट खोलूंगा, ध्यान रखना 2.0 अपडेटेड शीट है, हमने एक साल में मटेरियल को अपडेट भी कर दिया है, ठीक है। तो यार भाई नए नए क्वेश्चंस और डाल दिए हैं, सॉल्यूशंस बेटर हो गए हैं। तो यार देखो हर चैप्टर के बाद लिखा रहता है आपको किस एक्सरसाइज में से कौन सा क्वेश्चन करना है, तो आप वीडियो लेक्चर देखो, एक्सरसाइज में से करो। One is simple level JEE main, one is simple level JEE advance, two is tough level JEE mains, two is tough level JEE advance. तो जब आप इलेवेंथ का रिवीजन कर रहे हो ना, तो आप पहले सिंपल वाली एक्सरसाइजेस करके कॉन्फिडेंस तो गेन कर लो। लेक्चर देखा, वर्क इंट्रोडक्शन, ये एक से लेके पाँच तक का क्वेश्चन कर लिया, work done by constant variable for छः सात क्वेश्चन कर लिए, है ना, छः और सात नंबर के। वर्क डन बाय स्प्रिंग कुछ इधर से उठा लो, छः कॉमा सात नंबर का क्वेश्चन। तो इससे क्या होएगा, आपका हर सब टॉपिक अच्छा हो जाएगा, समझ गए, ठीक है। और फिर आपको इसमें से इसके वीडियो सॉल्यूशंस भी मिल जाएंगे सारे के सारे, आप वहां पर देख लो। तो आधा डाउट तो वीडियो सॉल्यूशन देख के सॉल्व हो जाता है, फिर भी आपका डाउट बच जाता है तो भाई esaral का डाउट सॉल्वर है। मैं आपको डाउट सॉल्वर टूल बताता हूँ। सेकेंड लेवल पे जो डाउट सॉल्विंग होती है ना, चार लेयर की डाउट सॉल्विंग है, तो यार आप ये उसमें चलेगा आपके एंड्रॉयड ऐप में, ठीक है। तो वहाँ से ये चल जाएगा डाउट सॉल्विंग का जो कोर्स है, उसमें आप फोटो खींच के, टाइप करके, चैट करके टीचर से डाउट पूछ सकते हो, वो आपको रिप्लाई कर देते हैं और आपके सारे डाउट्स वहाँ स्टोर भी हो जाते हैं, समझ गए। तीसरे लेवल पे फिर भी डाउट बच जाए तो यार लाइव डाउट सॉल्विंग क्लासेस चलती हैं, जहां पर आप टीचर से डायरेक्ट इंटरेक्ट करके लाइव डाउट क्लियर कर सकते हो, ठीक है। फिर भी बच जाए तो यार टीचर से आपको पर्सनली कनेक्ट कर दिया जाता है, उससे आप डाउट पूछ लो। तो चार लेवल की डाउट सॉल्विंग मौजूद है, उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस यार आपको बस एक निर्णय लेना है और एक इंडिया की बेस्ट फैकल्टी, बेस्ट सिस्टम के साथ में आपको तैयारी करनी है। सब कुछ है यार, JEE मेन के topic wise test, JEE advance के topic wise test, previous year सारे सॉल्व, Boards का भी ध्यान रखा जाता है। अच्छा, हम Boards की तैयारी भी कराते हैं यार। इसमें जो है बच्चों, हम जो है बोर्ड की तैयारी यार ये सब वो है ऐप पे अभी खुल रहे, खुल ऐप पे खुलते हैं जनरली। मैं आपको NEET के कोर्सेज में शायद अगर खुल जाए तो बता देता हूँ। T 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 T, okay. तो इसमें यार चैप्टर वाइज जो है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं, चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं इसमें आपको मिल जाएंगे। हर चैप्टर में से मुझे क्या पढ़ना है, है ना, बोर्ड के हिसाब से, ठीक है। चलिए, तो यार सारी चीज़ें NEET वालों के लिए NEET बायोलॉजी की शीट्स है, बायोलॉजी की वीडियो लेक्चर्स हैं, फैकल्टीज़ के बारे में आप जानते ही हैं, जो esaral को जानता है वो फैकल्टीज़ के बारे में जानता है बच्चों की। इंडिया की टॉप फैकल्टीज़ जो है esaral के पास में है। मैथ्स के लिए देखें तो एन के गुप्ता सर हैं, आईआईटी कानपुर के हैं वो, ठीक है ना। यार JEE वाले बच्चों को सारी आईआईटी फैकल्टी पढ़ाती है, फिजिक्स वाले सर भी आपके आईआईटी बॉम्बे से हैं, केमिस्ट्री वाले सर भी आपके आईआईटी बॉम्बे से हैं। जो बायोलॉजी के बच्चे हैं वो देखो यार, मतलब आईआईटीएंस को आईआईटीएंस बना रहे हैं, डॉक्टर्स को डॉक्टर्स बना रहे हैं। Anshuman sir all India rank 196 से इंडिया की हाईएस्ट रैंक फैकल्टी है जो टीच कर रही है अभी।
ये प्रैक्टिसिंग डॉक्टर भी हैं। ऑल राजस्थान रैंक इनकी 46 आई थी और NEET में 196 आई थी। ये आपको बायोलॉजी पढ़ाएंगे। फिर खुशिका मैम, ये यार सात साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है बायोलॉजी पढ़ाने में, कई इंस्टीट्यूट्स में ये एचओडी रह चुकी हैं। और जिस विजुअलाइजेशन के साथ में होता है ना, देखो यार, जो मैं बोलता हूँ ना आपकी इलेवेंथ कमज़ोर क्यों रही, क्योंकि यार आधा तो डर के मारे मार दिया यार, फिजिक्स को ऐसा पढ़ाया कि यार समझ में नहीं आया, डर के मारे रट ली बस फिजिक्स, काम खत्म हो गया। यार वो नहीं, आप विजुअलाइज करके पढ़ो ना तो मज़ा आ जाएगा। अब आप बायोलॉजी देखो, आप बायोलॉजी के वीडियो लेक्चर देखोगे ना अगर एक बार को, तो यार देखो इस तरह से विजुअलाइज करके ना पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ाया है, तो आपको टर्म्स याद भी करनी पड़ेगी ना, तो यार आप विजुअलाइज करके याद करोगे उन सब चीज़ों को। मेन डिफरेंस ये है भाई, एजुकेशन वाले लोग जब यार ये चीज़ बनाते हैं ना तो एक अलग चीज़ बनती है यार, ईयर्स एंड ईयर्स लग गए ये चीज़ बनाने के लिए, ताकि आप लोग विजुअलाइज कर पाओ, ठीक है ना। ये देखो सारे और इतने ज़बरदस्त तरह से विजुअलाइजेशन है, तो ये यहाँ से जाकर ये यूँ हो रहा है, रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी एक भी चीज़ को, ठीक है। थ्री लेयर्ड पर्सनलाइज मेंटरशिप में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ उसके बारे में, वापस नहीं बताऊंगा। फोर लेयर डाउट सॉल्विंग है, ये ऑलरेडी अब डिस्कस कर चुके हैं। ये सब कुछ आपको esaral के कोर्सेज में मिलेगा and that too at very very affordable price. आप ऑफलाइन से कंपेयर करो, उससे वन टेंथ कॉस्ट में ऑलमोस्ट आपका जो है पूरी तैयारी हो जाती है with personalise mentorship and doubt solving. यार अभी घर पे बैठ के हम तैयारी कर रहे हैं तो यार आप टू एक्स पे देख सकते हो लेक्चर्स, वन पॉइंट फाइव पे देख सकते हो, पॉइंट सेवन फाइव पे देख सकते हो। इलेवेंथ में मेरा यूनिट डायमेंशन का सिर्फ डायमेंशन वाला पार्ट कमजोर है तो मैं डायमेंशन देखूंगा, सिर्फ यूनिट वाला पार्ट नहीं देखूंगा। रोटेशन में मेरा टॉपलिंग कमजोर है, सीआरटीएम कमजोर है तो मैं सिर्फ वो वाला पार्ट देखूंगा। इस तरह से आपको अपनी ये चीजें यूज करनी है, ठीक है, समझ गए। चलो तो यार अब जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है ना, अच्छा इन दोनों कोर्सेज के लिंक NEET वालों के लिए NEET प्रहार है, JEE वालों के लिए JEE प्रहार है, इनकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। चलिए यार मेरे को जो अभी एक इंपॉर्टेंट चीज और बतानी है जो सबसे इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, वो अभी मैं आपको, हाँ भाई ये रही, ये हमारा जो चैप्टर है। अब देखो यार ये जो क्वेश्चंस है ना, अब तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है क्वेश्चन सॉल्विंग में। यार ये एग्जाम्पल जो है ये तो हमें यहाँ पर गिवन है, देखो ये जो एग्जाम्पल्स हैं बच्चों ये इनके सॉल्यूशंस तो गिवन है। अब थ्योरी के तो मैंने बताई दी आपको दो चीजें, कचरा छांटते रहो पहली बार में ही, और दूसरी टिप क्या है, अपने एग्जाम के हिसाब से मार्किंग करते रहो, नोट लिखते रहो वहां पर, ठीक है। तो मैं अब सीधे क्वेश्चंस पे जंप करता हूँ यार। ये जो है ना, ठीक है, बहुत बड़ा चैप्टर है। अब आप सोच के देखो इतने बड़े बड़े चैप्टर्स हैं कि कैसे हम सेकेंड टाइम रिवीजन में इसमें से कैसे पढ़ेंगे अगर इतना टाइम लगाएंगे तो, ठीक है ना, हम टाइम वेस्ट करेंगे। मैं सीधे पीछे की एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस पे आता हूँ। देखो उसको करने का भी एक तरीका होता है, है ना, क्या तरीका होता है देखो उसको करने का। अच्छा समरी है, समरी आप चाहो तो पढ़ सकते हो, समरी में मोस्टली चीज़ें रिवाइज हो जाती हैं तो समरी पढ़ लेना, ठीक है। पॉइंट्स टू पॉइंटर आप छोड़ सकते हो, भाई ये इंटरेस्ट के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब यार देखो एक्सरसाइजेस पे आते हैं। अब क्या होता है, अब जो ये एक्सरसाइजेस है ना, इसमें ध्यान से देखना। अब यार ये सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है ना यार। अब आप ये के Q one Q two by R square से सॉल्व हो रहा है। अब आप नहीं चाहोगे कि आप इसको जो है ना वापस से सॉल्व करो, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर क्रॉस लगा लेना, इसमें मार्किंग कर लेना, क्रॉस, गुड, वेरी गुड, या आप इजी, गुड, वेरी गुड भी कर सकते हो यार, स्टार मार्किंग भी कर सकते हो, पर मार्किंग होनी चाहिए। अब आप इस क्वेश्चन को जीवन में कभी वापस नहीं करना चाहोगे यार, है ना। तो यार मार्किंग सबसे पहली बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको लग रहा है बोर्ड के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कोई, तो उसके आगे बोर्ड भी लिख सकते हो यार कि बोर्ड के लिए मैं इसको रिवाइज करूंगा, या मैं JEE के लिए करूंगा, NEET के लिए करूंगा। लेकिन उससे भी बड़ी बात जो मेरे को तीसरा पॉइंट जो आपको बताना है कि यार आप NCERT के कुछ सॉल्यूशंस बाय कर लो, कुछ किताबें जो आती हैं जिनमें एक्सरसाइज सॉल्व है ना, वो एक किताब खरीद लेना। उसका कारण क्या है, हम तो यार सॉल्व करने बैठ गए, अब यार थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई, बहुत ध्यान से सुनना, कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई। अब मैं बैठ गया यार वो कैलकुलेशन ढूंढ रहा हूँ यार, थर्टी सेंटीमीटर को मैंने मीटर में कन्वर्ट नहीं करा, मेरा टाइम वेस्ट हो गया। ये मूर्खता है यहाँ पर। तो अगर आपका आंसर नहीं आ रहा ना कैलकुलेशन के कारण से, तो वो सॉल्यूशन की किताब खोल के देखो आपका आंसर क्यों नहीं आ रहा। उसमें टाइम वेस्ट मत करो ऐसे बेकार की चीज़ों में, आप समझ गए ना। तो सबसे पहले सॉल्यूशन की किताब खरीद लो और टाइम वेस्ट मत करना कैलकुलेशंस में, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ा यार, क्योंकि NCERT का डेटा भी जो है ना कई बार बहुत गंदा होता है। अब ये minus zero point eight microcoulomb, point four microcoulomb, अब माइक्रोबाजी में उलझे रहेंगे, टेन की पावर माइनस सिक्स लगाएंगे फिर वो करेंगे, तो यार लगा लो एक दो क्वेश्चन में, पर कॉन्सेप्ट लगा के सॉल्यूशन में से चेक कर लेना आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि देखो अगर आप JEE NEET की तैयारी कर रहे हो तो ऑलरेडी आप बहुत क्वेश्चन सॉल्व करोगे, इसमें उतना टाइम इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। और आप प्योरली बोर्ड की कर रहे हो तब सॉल्व करते करते देख लेना, ठीक है। चलो तो यार ये होता जा रहा है मामला, तो ऐसे मार्किंग करते जाओ और कैलकुलेशन मत उलझना। अब अगर मैं इसके अगले वाले पार्ट पे आऊँ कि भाई ये जो हमारी एडिशनल एक्सरसाइज होती है उसका सर हमें क्या करना है। ये जो एडिशनल एक्सरसाइज है, देखो अभी तक तो नॉर्मल चॉइस तो नॉर्मल क्वेश्चंस हो गए, थोड़े से टफ भी है, इजी भी है, मीडियम भी है। ये एडिशनल एक्सरसाइज आपके JEE advance लेवल को टच करती है, है ना। इसके क्वेश्चन एडवांस वालों को तो करने चाहिए जो एडवांस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पर NEET वाले अगर टाइम होना तो इन क्वेश्चंस को कर लें, नहीं तो इनके सॉल्यूशंस देख लें। ये NEET लेवल से ज़्यादा लेवल के क्वेश्चंस हैं, तो आपको टाइम मिल रहा है, आपको थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चंस करने हैं, तो ये additional exercise is a good source. थोड़ी सोचने की भी है ये, ठीक है ना, थोड़ी सोचने की भी है ये, और इसका हर क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी सारे प्रूव करने वाले भी हैं, ठीक है ना, और डेरिवेशन वाले भी हैं, तो ये एक अच्छा सोर्स है। JEE advance वालों को तो मैं रिकमेंड करूंगा कि जैसे टाइम मिले, चाहे थ्योरी पढ़े नहीं पढ़े मैं NCERT की, इन क्वेश्चंस को जरूर से देख लें एक बार को। ये JEE advance के लिए आपकी थिंकिंग डेवलप करेंगे, ठीक है। समझ में आई बात? देखो यार आजकल लाइक वाइक बिल्कुल भी नहीं करते हो यार, इतना सब कुछ तो पूछ लिया तुमने, नालायक हो। इतने सारे बच्चे लाइक लाइव देख रहे हैं इसको, और आजकल लाइक वाइक भी कम हो रहे हैं चैनल पे, ऐसा कैसे हो रहा है मतलब यार? सर बहुत पढ़ाई की बातें कर रहे हो सर आजकल आप, यार पढ़ाई की बातें तो करेंगे सही ना, कोई ये कोई ऐसा कोई यहाँ कपिल शर्मा का शो तो नहीं चल रहा है कि वो बातें करेंगे, आपकी ज़िंदगी का सवाल है यार मतलब ये। <laughs> ठीक है, तो यार ये ये चीज़ें जो है ना NCERT पढ़ते टाइम बहुत ध्यान रखना, और हार्ड कॉपी ज़रूर खरीद लेना NCERT की, कंप्यूटर में मत पढ़ना, उस पर ढंग से मार्किंग नहीं होती है। NCERT पर्टिकुलर कह रहा हूँ, जो इतनी थ्योरी जहाँ पर पढ़नी है आपको, तो ये हार्ड कॉपी NCERT की सब लोग खरीद लेना, फ्री में नेट से डाउनलोड भी हो जाती है, कई लोग मोबाइल में पढ़ते रहते हैं उसको, लेकिन यार थोड़ी सी फास्ट रीडिंग के लिए ना, क्योंकि कंटेंट बहुत ज़्यादा है NCERT में, क्रिस्प नहीं है, है ना, बहुत थ्योरी लिखी हुई है, तो एक हार्ड कॉपी तो पक्के से खरीद लेना, ठीक है। ये बात ये हो ना लाइक्स, देखो यार अब ज़बरदस्त तरीके से लाइक्स बढ़ा दिया आपने, क्या बात है, वेरी गुड। आ, और क्या बात कर रही है हमको, तीन पॉइंट्स हो गए, मेरे को ये बताना था आपको, ठीक है डन। तो यार मचाओ फोड़ो, और JEE NEET की तैयारी है। कैटेगरी वन और टू का टाइम टेबल मैंने बता दिया। कैटेगरी वन जब आप ट्वेल्थ और इलेवेंथ साथ में भी स्टार्ट कर रहे हो, कैटेगरी टू जिनकी इलेवेंथ बहुत कमजोर है, तो आपको आपकी पर्सनलाइज डेट से टाइम टेबल मिलेगा। The only platform in India जो हर बच्चे को पर्सनलाइज शेड्यूल देता है। मैं फिर कह रहा हूँ, the only platform in India जो हर बच्चे को पर्सनलाइज शेड्यूल देता है, क्योंकि यार पढ़ाई ऐसे ही होनी चाहिए। इलेवेंथ के आपके प्रॉब्लम्स आपके हैं ना यार, बगल वाले के प्रॉब्लम आपके तो नहीं होंगे। यार मेरा वर्क एनर्जी कमज़ोर है, अब तेरा भी है क्या, अब नहीं मेरा रोटेशन कमज़ोर है, अब नहीं मेरा यार लॉगरिथम कमज़ोर है, अब मेरा क्वाड्रेटिक कमज़ोर है। हर बच्चे के लिए सेम कोर्स कैसे हो सकता है, मुझे एक चीज़ बताओ आप। इसलिए वो पर्सनलाइज शेड्यूल आता है, आप उसमें आपके चुने हुए टॉपिक्स पढ़ो। ऐसा नहीं साहब कि यूनिट डायमेंशन से शुरुआत करा के एकदम एंड तक हर चीज़ हमें पढ़ा रहे हैं, नहीं, उसमें आपको फ्लेक्सिबिलिटी दी जाती है पूरी कि आपको जो इच्छा है पढ़ो। हाँ ट्वेल्थ का तो आपको एक एक लेक्चर पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यार वो पहली बार पढ़ रहे हो आप। ये फायदा होता है पर्सनलाइज लर्निंग का, ठीक है। तो चलो मचाना है, फोड़ना है, और सब्सक्राइब तो करना ही है, दीवाना बना दे सीरीज आपको पता है यार उसके लिए काफ़ी काम चल रहा है। अभी यार टीम भी थोड़ी सी कोविड और इसके चक्कर में पूरी वर्क फ्रॉम होम चल रहा है सबका। राजस्थान में भी यहाँ लॉकडाउन लग चुका है लगभग लगभग ऑलमोस्ट, ठीक है। और आधी टीम यार बीमार चल रही है, किसी के घर में हो रहा है, किसी को खुद को हो रहा है। तो पर हम हमारा एकदम लेवल बेस्ट ट्राई कर रहे हैं यार। मतलब मैं खुद मतलब यार एकदम मिनिमम आवर्स सोकर जो है ना अभी जो टीम का पार्ट का जो काम है वो भी मैनेज करने की हम लोग जितनी लिमिटेड टीम है ना उससे कोशिश कर रहे हैं यार करने की। So we are trying our best and you try your best और मिलके मचाते हैं। ऑल the best बच्चों।